नमस्कार मैं हूँ सौरब दिवेदी तारीक 19 दिसंबर प्लेटपॉर्म ललन टॉप का जगे जंतरमंदर देश की राजदानी का वो सरकारी नोटिफाइड इलाका जहां पर धर्णा प्रदर्शन की इजाज़त है आजकल सरकारी जास्तों का बड़ा जोर है सरकार धारा 144 की बार बार बात करती है और ऐसा लगता है कि धारा 144 को डिफाई करना सबसे बड़ा जुर्म है सरकार इश्तिहार दे रही है सरकार सफाई दे रही है जिन लोगों को सफाई दे रही है उनमें से कुछ जंतर मंतर पर जुटे हैं उनसे बात कर लेते हैं जी क्या नाम है आपका सर में नम रिहान है क्या अर्थ यह इसका मैं अर्थी यह सर के जो लोग घर में पैठे वे स्रिफ टेलिविजन ओन करके आज हमारे संविधान को मिटता हुआ देख रहे हैं जैसा होगा नहीं लेकिन तुखी तोर पर मुझे कहना पड़ता है यह उनके संविधान के बाद लगेगा ना लेकिन सीए जो यह तो सीदा सीदा वार्लेशन ने आर्टिकल 14 का कैसे यह सर आर्टिकल 14 ने क्योंकि हमारे समविधान में जो है सब को पराबरी का हग दिया गया है जात के अनुसार पर ना रंग के नुसार पर ना किसी भी कम्यूनिटी को हम छोटा बड़ा नहीं समझ सकते इस वजह से अब हमारे सीए में वो कह रहे हैं सरकार कह रही है बार बार की सीए को हम लाएं ताकि जो दूसरे देशों के उत्पीरित संख्या के उनको हग दें भारत के लो किसी भी विक्ति का हग में बहुत एच्छी बात है आप हग देन हमने पे रहने चूस करा और कि जान देने की बात आईगे हम यहां पे स्टेंश जान दे देंगे हम किसी से नहीं डरते लाटी से लोगें वो पाकिस्तान के साहत है बहले इसी हिंदों या कोई भी ओ हग है अगर ये लोग एन रसी लाते हैं इसा तो हिटलर ने भी कहा था ना न्यूरंबर्ग लो के बारे में यह बेसिकली ऐसा है इनके पास जो है अब राम मंदिर का मुद्धा नहीं है अब इनको एक और एजंड़ चाहिए चलाने के लिए अब यह ले आएं सीए यह जाते हैं दरार डालना लेकिन हमें दरार नहीं पड़ेगी मेरे फ्रेंड हैं बहुत सारे हिंदू हैं सिख भी हैं हम एक ही पलेट में खाना खाते हैं हमने एक साथ पढ़ाई करिए हम आज अपने हकी एक साथ लड़ाई लड़ने यहां पर कितने सारे लोग नोन-muslim हैं ऐसा नहीं है सिर्फ यहां पर मुसल्मान खड़े अर इन्हों ने जो जामिया केंदर बरबरता करिया वो इन्हें करनी चाईए थी क्या अगर हम रोग कर रहे थे स्टुडेंट तो इन्हें पीस फूलिया में समझाने चाहें था इन्हे नहीं करना चाहे थै के गल्स बूट स्काहिए तो आपको लोईन ओडर बनाया रखना है विलकुल हकीकत बात है तो जो भींड में ऐसे प्याना में याँ पर अरकत करी तो आपको उनको पकड़ना चाहिए था ना यह थोड़ी कि आपको वह क्या करते है घुन के साथ गेहूं भी पिस्ता है आपने तो वह इसाब पर जा के स फेसरीज का रहा हूं फिख कर रहा हूं जह आपने सरकार की बहुत सारी बाते रखी के सरकार जह करें आपको हमारी भी बात रखनी होगी कि हम क्या कहे penn अल्स्थर फेसरीत स्टोडमें टर इसंविल्कुल बुर्बुन्याद बात है जामिया के मेंगेट पे चार आर्मी परसनल होते हैं रिटार्ड आर्मी परसनल विदाउट आइडेंटिटी कार्ड एक स्टूडेंट जामिया के अंदर नहीं गुच सकता देन उसके बाद जो मेडिया पे लोग लिख रहे हैं कि खुद वी सी ने एडमिट किया है कि कई फ लाइबरेरी में जब दाखिल हुआ जाता है तो वहां पर भी आइडेंटिटी कार्ड चेक किया जाता है कितने बड़े सोशल एलिमेंट थे जो जामिया के अंदर घुसे फिर लाइबरेरी के अंदर घुसे और आपको आप आप देख रहे ते घुस्ते हुए आपने देख पुलिस वालों ने देखा घुस्ते हुए इसलिए वह घुस्ते घुस्ते लाइबरेरी तक चले गए और उसके अंदर आशुक है इसके गोले मारे क्या शर्म नहीं आती है कि इसको आप यही देख लीजिए तीन दिन के अंदर देली पुलिस ने तीन स्टेंड चेंज किया पहले उसने कहा कि गोली नहीं चली जब गोली लगा हुआ इस्टूडेंट मिल गया तो कहता है कि देशी कार्तूस से चली है कार्तूस हमें मिला है जामियनगर में जब वीडियो सामने आ जाता है कि पुलिस चला रही है गोली तब कहते हैं कि हमने अपने बचाओं में गोल नहीं है कि हम जो चीज हमें पढ़ाई जाती है अगर हम उसको अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट कर रहे हैं अगर समविधान के खिलाफ आर्टिकल 14 के खिलाफ हमारे प्रियंबल के खिलाफ एक लौ बना दिया जाता है अर्टिकल पॉर्टी बिफोर लौ किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं किया जायेगा चाहे वो धर्म हो जाती हो लिंग ओ किसी भी आधार पर भेदभाव नहीं होगा जी मुहमद राशिट मॉहमद राशिट मॉहमद क्या करते हैं आप से मिलॉकस टूएंट ओने इस्ट्राइब या जानना चाहती है कि किस आधार पर आप लो विरोध कर रहे हैं पहले हम सब को समझना चीए कि हम लोग यह मुस्लिम यह हिंदु वाले मैटर के वे से रोध में हम लोग इस देश के सन्विधान को बचाने के लिए इस देश में इस वक्त गॉर्मेंट करेंट ली वो पूरी संके दुवारा चल रही है जो इस देश के सेक द्धरम के अधार पर वो लोग हमें आगरिक अईसा कभी भी नहीं था यह था कि इन लोगों ने क्या गया कि जो इन्होंने की बीसलाग लोग जब निगले तो यह शौक डोग है कि इतनी बड़ी आबादी नौन मुस्लिम की कैसे है तो आगर हम इनको ने देंगे तो हम हिन करना पर देंगे धरम के दार पहांगे जोड़ा हमारी देश की सब्वेटा संस्कृती वासुदेव कुटम हमारे सुवामी विवयाकानन जब शिकागो जाते हैं तो यह कहते हैं मुझे गर्वे इस देश्बर में इस देश से आता हूं जहांप सबको श्रंड दिये अगर और आज आप यह कह रहे हैं कि हम हिंदू को देंगे और दूसरे धरम वाले को देंगे लेकिन मुसलमान देंगे तो यह तो गलत है यह आप सुप्रीम कोट की जजमेंट पढ़ रहे कैशम नंदा भारती है केस में उन्होंने बोला सेकुलरिजम इसकी देश का बेसिक स्ट्रक अर्तिय कोट से नियाले से आज भी पूरा विश्वास है और यह भारत पूरा विश्वास रखेगा और हमें यह हम अभी भी कहे रहे हैं से मुझे पूरा यकिन है यह जो है क्या जो एक्ट होगा धार्मिक भेदबाव के बाद बेस परी अमद एक आखरी सवाल सोशल मीडि कि हमें बड़े पेमाने पर जो लोग आप लोगों के अंदोलन से इत्तिफाक नहीं रखते हैं वह बहुत सारी चीज़ें लिख रहे हैं है और वो यह कह रहे हैं कि देखिए नरेंद्र मोधी सरकार को तो कठोर फैसले लेने के लिए जनादेश मिला ऐसा वो तर्क दे रहे आज अपना आधार देने में शर्मा रहे हैं मैं वह भाजपाइटी सेल के लोग है जो यह प्रोपगंडा पहला रहे हैं मैं उनसे यह कहना चाहूंगा उनको सनिविधान की नौलिज नहीं है उनसे गुजारिश है कि वह आर्टिकल 14 को पढ़े आर्टिकल 15 जो प्रोहिबि जो रहे चुक है हमारे देश के फाकरुदेन अली जो कि उनके फैमिली मेंबर करनी अगर वो बंदा भारते नहीं था तो आपने प्रेसिडेंट के से बादिया बढ़ते घ्रा नहीं थी तो यह जो भिल जो इननर्स है इसमें भी सरकार के प्री तरें का कैसे विश्वास कर लूँ जब हमारे फकरुदिन अली के फैमिली मेंबर का नाम नहीं आया जब हमारे आर्मी में जो लोगों ने सर्विस दिये उनका नाम नहीं तो मेरा का सरकार जो असम में एनार्सी लागू हुई उस पे जब सवाल पूचे जाते हैं मीडिया के दौरा त साइन गया था असाम एक्रोड में सिर्फ यह बात कही गई थी जो इल्लीकल इम्रिमेंट से इमिग्रेंट से 1970 के बाद वाले वो सब बाहर हाना 1971 के बाद वाले वो सारे बाहर जाएंगे लेकिन इन्होंने क्या किया भाई 1214 से पहले के जो भी हिंदू है जो अदर धरम वाल अगिवा कर थे जो भीवरोवव प्रदर्शन करते हैं का कि देशातर होते बूसर्कर हैं हम सब किया चात्र जो होते हैं सबसाइब लिखे होते हैं हर कॉलिज में घ्यान इसलिए खड़ेंगे क्योंकि खिलाफ में और हमारे देश्व प्रोटेस्ट नीचल लग रहे हैं क्योंकि हम सनिविदान बचाने के लिए निकले मतलब अकेले वही लोग है लोग चुन के आएं वही देश के आसली नागरी के और वही देश बचाएंगे और बागी जितने लोग रोट पर उतरे हैं वह त्रिप पागल हैं पैसे की बात किसी ने करी इसके उपर तक देखिए किसी भी लॉग के तीन पार्ट होते हैं एक आपका मेरा नम नितन है और मै किसी भी लॉग के आप बात करते हैं पर तक अब चीज़ लेगल और शोचल की ओपर हम सबी लोग यहां पर काम कर रहे हैं बात कर रहे हैं अब अब चीज़ देखिए अभी हमने NRC किया है असाम के अंदर 3.2 करोड की जो कि नहीं कर भाइए, मैं वहीं करभा है, मैं पबली के खड़ेट की बात कर रहा हूं, आ ट्रीजरी की बात कर रहा हूं, जो एस्टीमेट है, वह 12 क्रोड में-16 क्रोड तक कह स्टीमेट है, एक स्टेट के ऊपर, and geographically, that is only 2.4% of Indian geographical area. पूरी इंडिया की 135 क्रोड लोगों की हम बात कर रहे हैं तो गौर्मेंट क्या बोल रही है कि हम नर्सी पूरे देश पर आगू करेंगे क्या गौर्मेंट के पास जिसका अभी GST का रिवेन्यू पहली बार एक लाग क्रोड एक लाग 6,000 क्रोड हुआ है नोवंबर के अंदर अगर थोड़ा आप चार्ट अगौनेंट के इंगल से सोचेंगे तो उसके पीछे भी रीजन यह है कि गौर्मेंट ने इंपूट टेक्स का जो मिलता है आपको इंपूट टेक्स क्रेट उसको की बात में अगर्था आपको कि जब गौर्मेंट ने जी एस्टी लेक्ट लेके आए है ना तो कंकरेंट लिस्ट लेके आए तो गौर्मेंट का स्टीमेट था कि हर महींने हम एक लाग से लेकर एक लाग बीजा क्रोड तरक का कलेक्शन कर लेंगे एक्ट्वल नमबर सो अब आपको क्या है इसका मतलब क्या होता है कि लेटसे आप अगर सौरुपे का माल बेजते हैं खरीटे हैं पहले आप तो सौरोपे के अब आप इस वापने सौरुपे का माल देजेश रुपे में बेज दिया तो आठारा पर्सेंट पर जिए कितना होगा 27 रुपे तो कर देते हैं और एडिशनल नौर्प आपको अला होगा और अगले वाले बंदे को क्या करना पड़ेगा पहले नौ पे कर रहा था वो क्योंकि अठारा पहले पे कर चुका था अब वो बोलेगा कि सब्सक्राइब करने के लिए और उसके लिए उनके पैसा नहीं है वो डिस्वर्स नहीं कर पा रहे हैं और उपर से हम बात कर रहे हैं कि हम पूरी इंडिया में दोजाट चौबिस तक अनर्सी दागू कर देंगे नंबर्स करें आपके आप कोई भी बात करेंगे आप धरातल भी बात करेंगे आप अब नंबर्स बताईए हमें मैं बोल रहा हूं कि आप शोशल बेबात करने के हैं कब तक कोई पॉलिस है आपकी आपने बोला कि हम क्या करेंगे हम अलग rare देशों से बात करेंगे जहां के नागरी के उनको वापस बेजेंगे आपने अब शेक हसीना को बोल दिया है कि यह हमारा इंटरनल मेंटर है इसमें हमारा कोई आपका कुछ लेना देना नहीं है तो इसका मतलब वह लोग कहीं जाने वाले नहीं है अगर त्यार है तो फिर आप त्यार नहीं है उसके लिए तो आप पिर नंबर के बारे बात करिए आप सरकार से नंबर मांगे कि आप ऐसा करी आप इस एक्ट का फाइनेशल इंपेक्ट और करके दीजिए हर एक सीन भी होता है सीन पी मतलब कॉस्ट एन बेनेफिट कहां पर इ जंतरमंतर जहां पर बड़े पैमाने में सैक्डों हजारों की संख्या में नौजवान अलग-अलग पेशों से जुड़े हुए इस्टुडेंट्स प्रोफेशनल्स जुटे हैं जो नरेंद्र मोधी सरकार द्वारा लोगसभा और राजिसभा में सिट्जियन्शिप एमेंडमेंट एक्ट बिल था पासों के एक्ट हो गया है आप देख रहे हैं दी ललन टॉप